इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे बंगाल जाने वाले यात्रियों के लिए कौन सी नई ट्रेनों का परिचालन रेलवे ने किया है शुरू और कौन सी ट्रेन अब लगातार चलती रहेंगी इस अपडेट के बाद। वीडियो में बढ़ते हैं आगे, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब। रेलवे की ओर से कुछ नई ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जा रहा है और इसी बीच पहले से चलने वाली ट्रेनों का एक्सटेंशन किया जा रहा है, जिसकी पूरी सूचना इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। रेलवे की माने तो 17 ट्रेनों को 2022 के जून जुलाई तक चलाने की घोषणा की गई है। इनमें कोडरमा होकर चलने वाली सियालदह अजमेर एक्सप्रेस ट्रेन और कोलकाता बीकानेर एक्सप्रेस ट्रेन समेत देश के विभिन्न रूटों पर चलने वाली लंबी दूरी की ट्रेन शामिल है। ट्रेनों के फेरे फेस्टिवल सीजन के तौर पर बढ़ाए गए हैं, जिससे पैसेंजरों को कंफर्म टिकट मिल सके और दूसरी ट्रेनों में लंबी वेटिंग है उसे कम किया जा सके, क्योंकि अक्सर देखा गया है फेस्टिवल सीजन में ट्रेन में टिकट के लिए मारामारी होती है और ऐसे में इन ट्रेनों का एक्सटेंशन रेलवे ने इसी महीने नहीं बल्कि अगले साल तक कर दिया है। Train number 02988 Ajmer Sealdah express train को 30 जून 2022 तक चलाने का ऐलान किया है। वहीं दूसरी दिशा में भी यह ट्रेन 1 जुलाई तक 2022 तक चलाने का ऐलान हो चुका है और पैसेंजरों को अब अगले साल तक इस ट्रेन में सफर करने का सुविधा मिल पाएगा। वहीं सियालदह अजमेर और अजमेर सियालदह एक्सप्रेस में जल्द ट्रेनों की टिकट बुकिंग भी शुरू हो जाएगी। फिलहाल 1 अक्टूबर तक ही ट्रेन की टिकट बुक हो रही है और घबराने की बात नहीं है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में हम आपको बता देंगे कि इस ट्रेन का टिकट बुकिंग शुरू हुआ या फिर नहीं। उम्मीद करते हैं कि 1 अक्टूबर के बाद से ट्रेनों का टिकट 2022 तक के लिए बुक हो पाएगा, लेकिन अभी शुरू नहीं हुआ है। इसके बाद के लिए बुकिंग के लिए शुरू प्रोसेस जल्द किया जाएगा और ट्रेन के अगले साल तक फेरे बढ़ाने से पैसेंजरों को अब अक्टूबर के बाद के महीनों में भी सफ़र करने का मौका मिलेगा। इन ट्रेनों के अलावा कई और नई ट्रेनों का परिचालन रेलवे शुरू की है, जिनमें कि 12 जोड़ी मेमू ट्रेन जिसके साथ पैसेंजर ट्रेनें शामिल हैं। इससे धनबाद रेल मंडल के अंतर्गत कोडरमा, बरकाकाना और महेश मुंडा पैसेंजर ट्रेनों के दो दो फेरे में विस्तार किया गया है। 22 मार्च 2020 से ये ट्रेन बंद थी और रविवार को कोडरमा और बरकाकाना के बीच 30 पैसेंजरों को लेकर यह ट्रेन हजारीबाग टाउन, बरकाकाना सहित छोटे बड़े रेलवे स्टेशन के लिए चली। इसमें लगभग 1000 आय प्राप्त हुआ है। इन ट्रेनों के अलावा और भी कई नई ट्रेन रेलवे चलाने वाली है फेस्टिवल सीजन के रूप में। उन सभी ट्रेनों का पूरा अपडेट हम आपको आने वाले नेक्स्ट वीडियो में देंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। आने वाले नई ट्रेनों के डिटेल्स के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो कीजिए शेयर।